नमस्कार दोस्तों, चलिए आज हम लोग मॉडल प्रश्न पत्र तीन को सॉल्व करेंगे जो सामाजिक विज्ञान का है, ठीक है। बाकी दो सेट जो है वो हो चुका है, हम लोग अब सेट नंबर थ्री को देखेंगे और ये सामाजिक विज्ञान का है। जो ऑब्जेक्टिव वाला है उसको देखेंगे। टोटल पूर्णांक कितना है, चालीस, यानी चालीस ऑब्जेक्टिव आपका होगा, ठीक है। चलिए तो हम लोग देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर एक से। देखिए आपको दिख रहा होगा क्वेश्चन नंबर एक, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर एक में क्या लिखा है, वियना कांग्रेस यानी अठारह सौ पंद्रह का बात है कि मेजबानी किसने किया था। तो वियना कांग्रेस की मेजबानी करने वाला व्यक्ति था ड्यूक मेटरनिक। ये जो लिखा है ड्यूक मेटरजिक लिखा है, ठीक है। ये क्वेश्चन नंबर वन है, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। क्लियर है यहाँ तक। क्वेश्चन नंबर दो, क्वेश्चन नंबर दो में लिखा है जालियांवाला बाग हत्याकांड की घटना कब हुई थी। तो आपको डेट याद रखना है, जालियांवाला बाग हत्याकांड तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को हुआ था, यानी क्वेश्चन नंबर जो दो है इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए क्वेश्चन नंबर तीन, क्वेश्चन नंबर तीन में लिखा है पुना पैक्ट किसके बीच हुआ था। तो देखिए पुना पैक्ट जो समझौता हुआ था वो गांधी और अंबेडकर यानी महात्मा गांधी और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के बीच हुआ था, यानी क्वेश्चन नंबर जो थ्री है उसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चार जिसमें लिखा है अफ्रीका में रिंडर पेस्ट यानी मवेशी प्लेग नामक बीमारी कब फैली थी। तो ये बीमारी अठारह सौ नब्बे के दशक में फैली थी, यानी क्वेश्चन नंबर जो फोर है उसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। Question number five, question number five में लिखा है यूरोप में कागज बनाने का पहला कारखाना कहाँ खोला गया। तो यूरोप में कागज बनाने का पहला कारखाना इंग्लैंड में खोला गया, यानी क्वेश्चन नंबर जो फाइव है उसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। चलिए बाकी हम लोग अब क्वेश्चन नंबर सिक्स से देखते हैं। तो देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स में लिखा है बृहद उत्पादन की नीति अपनाई थी। बृहद उत्पादन की नीति किसने अपनाई थी, हेनरी फोर्ड ने, यानी जो क्वेश्चन नंबर सिक्स है इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन में लिखा है सोडमिया पीडमाउंट्स का शासक कौन था। तो सोडमिया पीडमाउंट्स का शासक जो था वो विक्टर एमेनुएल थे, यानी क्वेश्चन नंबर जो सेवन है उसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एट में लिखा है वियना कांग्रेस के पश्चात फ्रांस में पुनः किस वंश का शासन स्थापित हुआ। तो आपको याद रखना है वो शासक थे बूबो वंश। क्या था, बूबो वंश, यानी क्वेश्चन नंबर जो एट है इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन में लिखा है यूनान को एक स्वतंत्र राष्ट्र घोषित किया गया था। तो कब किया गया था यूनान को एक स्वतंत्र राष्ट्र घोषित? तो आप क्वेश्चन नंबर जो नाइन है इसका सही आंसर हो जाएगा बी नंबर, ऑप्शन बी, अठारह सौ बत्तीस में। देखिए क्वेश्चन नंबर टेन में लिखा है ब्रिटिश भारत ने गिरमिटिया श्रमिकों की व्यवस्था किस वर्ष समाप्त की। तो जो क्वेश्चन नंबर दस है उसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी उन्नीस सौ इक्कीस में। ठीक है, यहाँ तक समझ में आ गया। चलिए अब क्वेश्चन नंबर हम लोग ग्यारह को देखेंगे। देखिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह और क्वेश्चन नंबर ग्यारह में क्या लिखा हुआ है, इसमें लिखा है पंजाब के पंजाब के भूमि निम्नीकरण के प्रमुख कारण क्या है, यानी जो पंजाब है उसका भूमि का जो निम्नीकरण हो रहा है उसका मुख्य कारण क्या है, तो उसका मुख्य कारण है अति सिंचाई, यानी क्वेश्चन नंबर जो इलेवन है इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। देखिए क्वेश्चन नंबर बारह में लिखा है राष्ट्रीय वन नीति के अंतर्गत कितना प्रतिशत भौगोलिक वन क्षेत्र वांछित है, तो वो वांछित है तैंतीस प्रतिशत, यानी क्वेश्चन नंबर जो बारह है इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, तैंतीस प्रतिशत। ठीक है, देखिए क्वेश्चन नंबर तेरह में लिखा है कौन सी संस्था पौधों और प्राणियों को विभिन्न श्रेणियों में बांटती है, तो वो संस्था है आई यू सी एन, यानी क्वेश्चन नंबर तेरह का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। क्या हो जाएगा? Option number B, I U C N. ठीक है, यहाँ तक समझ में आ गया। चलिए तो आगे हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह से अब होगा। देखिए क्वेश्चन नंबर चौदह में लिखा हुआ है हीराकुंड बांध किस नदी पर बनी है, तो हीराकुंड बांध जो है वो महानदी पर बना हुआ है। इसका मतलब क्वेश्चन नंबर जो चौदह है उसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। देखिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह में लिखा है निम्न में से कौन प्राचीन जल संग्रहण तकनीक नहीं है, तो देखिए जो बहुउद्देशीय परियोजना है ना ये प्राचीन नहीं है, ये नया है, आधुनिक है, इसीलिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह का सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सोलह में लिखा है रेशम कीट पालन क्या कहलाता है, तो रेशम कीट पालन जो है उसको सेरीकल्चर कहते हैं। क्वेश्चन नंबर सोलह का सही आंसर हो जाएगा option number A. Question number सत्रह में लिखा है वो प्राकृतिक समरूप तक जित जिनकी एक निश्चित अंतराल आंतरिक संरचना है कहलाता है। ये देखिए थोड़ा सा यहाँ मिस्टेक है क्वेश्चन में ना, वह प्राकृतिक समरूप तत्व होगा यहाँ क्या, ठीक है, जिसकी एक निश्चित आंतरिक संरचना है क्या कहलाता है, तो उसको हम लोग खनिज बोलते हैं, यानी क्वेश्चन नंबर सत्रह का सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ए। चलिए देखिए क्वेश्चन नंबर अठारह में लिखा है वस्त्र, चीनी तथा वनस्पति तेल जो कृषि से अपना कच्चा माल तैयार करते हैं क्या कहलाते हैं, तो इसको हम लोग कृषि आधारित उद्योग कहते हैं, यानी क्वेश्चन नंबर अठारह का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, कृषि आधारित उद्योग। यहाँ तक क्लियर है। तो क्वेश्चन नंबर अठारह तक हम लोगों ने अभी देखा आंसर क्या हो रहा। अब हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस की ओर। देखिए क्वेश्चन नंबर उन्नीस में क्या लिखा हुआ है, तो क्वेश्चन नंबर उन्नीस में लिखा हुआ है दो देशों के मध्य व्यापार को क्या कहा जाता है, तो दो देशों के मध्य व्यापार को अंतर्राष्ट्रीय व्यापार कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस का सही आंसर हो जाएगा option number B. Question number बीस में लिखा है भारत का सबसे प्राचीन बंदरगाह, भारत का सबसे प्राचीन बंदरगाह नहीं कृत्रिम बंदरगाह। देखिए एक होता है प्राकृतिक बंदरगाह, एक होता है कृत्रिम बंदरगाह। तो प्राकृतिक बंदरगाह उसे कहते हैं जो प्राकृतिक से बना हुआ है, और कृत्रिम बंदरगाह उसे कहते हैं जो मानव ने उसे कुछ काट छाट के बनाया है। ठीक है, तो ये हो जाएगा बीस नंबर, क्वेश्चन नंबर बीस का सही आंसर चेन्नई पतन, यानी ऑप्शन नंबर बी। देखिए क्वेश्चन नंबर इक्कीस में लिखा है उन्नीस सौ सत्तर से उन्नीस सौ तिरानवे के बीच बेल्जियम के संविधान में कितनी बार संशोधन किया गया? ठीक है, तो वो संशोधन चार बार किया गया था, यानी क्वेश्चन नंबर इक्कीस का सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बाईस में लिखा है सत्ता के क्षैतिज वितरण को क्या से क्या तात्पर्य है? तो सत्ता के जो क्षैतिज वितरण है उसको हम लोग कार्यपालिका, विधायिका और न्यायपालिका कहते हैं, यानी क्वेश्चन नंबर 22 का सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 23 में लिखा है राज्य पुनर्गठन आयोग के रिपोर्ट कब लागू की गई थी? तो इसका रिपोर्ट 1956 में लागू किया गया था। क्वेश्चन नंबर 23 का सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। क्लियर है यहाँ तक? चलिए अब हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर 24 से। तो क्वेश्चन नंबर 24 से हम लोग देखते हैं क्या होगा। देखिए क्वेश्चन नंबर 24 में लिखा हुआ है भारत में राजनीतिक दल को मान्यता कौन देता है? तो भारत में जो भी राजनीतिक दल है उसको मान्यता चुनाव आयोग देता है, यानी क्वेश्चन नंबर 24 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, चलिए चुनाव आयोग। देखिए क्वेश्चन नंबर जो 25 है उसमें लिखा है ऐसी सरकार जो एक से ज़्यादा राजनीतिक दलों से मिलकर बनती है क्या कहलाती है? ठीक है, तो इस सरकार को हम लोग बोलते हैं गठबंधन सरकार, यानी क्वेश्चन नंबर 25 का सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, गठबंधन सरकार। क्वेश्चन नंबर 26 में लिखा है कौन कौन सा तरीक किसी लोकतंत्र में, तरीक नहीं होगा यहाँ तरीका होगा, कौन सा तरीका किसी लोकतंत्र में राजनीतिक सुधार करने होगा, यहाँ लड़ने लिख दिया है, ठीक है, करने के लिए बेहतर है, तो वो तरीका क्या है, सुधार के लिए कानून बनाना। यानी क्वेश्चन नंबर जो 26 है बहुत सारा एरर लिखा हुआ है, बहुत सारा गलत प्रिंट है, प्रिंट आउट गलत हो चुका है, ठीक है, लेकिन इसका आंसर हम लोग ऑप्शन नंबर डी को लगाएंगे, क्या, सुधार के लिए कानून बनाना। चलिए तो अब क्वेश्चन नंबर हम लोग 27 को देखते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर 27 में क्या लिखा है कि बोलिविया के जल युद्ध किसके खिलाफ थे? तो देखिए बोलिविया के जल युद्ध जो है पानी के निजीकरण के खिलाफ थे, यानी क्वेश्चन नंबर जो आपका 27 दिख रहा उस 27 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, पानी के निजीकरण के खिलाफ। क्वेश्चन नंबर 28 में लिखा है लोकतांत्रिक सरकार होती है, तो लोकतांत्रिक सरकार कैसी होती है? तो लोकतांत्रिक सरकार जो है उत्तरदायी सरकार भी होती है और जिम्मेदार सरकार भी होती है और वैध सरकार भी होती है, यानी इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो क्वेश्चन नंबर जो आपका 28 है इसका सही आंसर हो जाएगा उपयुक्त सभी, ऑप्शन नंबर डी। चलिए क्वेश्चन नंबर 29 को देखते हैं जिसमें लिखा केंद्र और राज्य के बीच होने वाले विवादों का निपटारा कौन करेगा? तो इसके निपटारा करेगा न्यायपालिका, यानी क्वेश्चन नंबर 29 का सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ठीक है, न्यायपालिका। क्वेश्चन नंबर 30 में लिखा है भारत संविधान, भारतीय संविधान में अनुसूचित भाषाओं की संख्या कितनी है? तो वो टोटल संख्या 22 है, यानी क्वेश्चन नंबर 30 का सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए 22। और ये भाषा 22 है किसमें लिखा गया? तो ये हम लोग का 8वीं अनुसूची में लिखा गया है कि भारतीय संविधान में 22 भाषाएं होंगी, ठीक है। चलिए यहाँ तक क्लियर है। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 31 को। क्वेश्चन नंबर 31 में लिखा है नेपाल में सन 2006 के अप्रैल माह में आंदोलन का क्या कारण था? तो वहाँ आंदोलन किया गया था लोकतंत्र को स्थापित करने के लिए। क्वेश्चन नंबर 31 का सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, लोकतंत्र को स्थापित करने के लिए। क्लियर है यहाँ तक? चलिए अब क्वेश्चन नंबर लोग 32 को देखते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर 32 में क्या लिखा है कि एक उद्योगपति के लिए विकासात्मक लक्ष्य क्या होता है? तो उसके लिए जो लक्ष्य होता है वो होता है अधिक बिजली प्राप्त करना, यानी क्वेश्चन नंबर 32 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अधिक बिजली प्राप्त करना। क्वेश्चन नंबर 33 में लिखा है सामान्यतः किसी देश का विकास किस आधार पर निर्भर किया जा सकता है? तो देखिए किसी भी देश का जो विकास होगा वो किस आधार पे होगा, तो बहुत सारा आधार है इसमें दिया हुआ, पहले प्रति व्यक्ति आय, फिर दिया लोगों की स्वास्थ्य स्थिति और औसत साक्षरता दर, ये तीनों पे डिपेंड करेगा। और भी बहुत सारा चीज़ होता है लेकिन ऑप्शन के अनुसार ये तीनों हम लोग का चलेगा। इसका मतलब हम लोग का सही आंसर क्वेश्चन नंबर 33 का हो जाएगा ऑप्शन डी, इनमें से सभी। देखिए क्वेश्चन नंबर 34 में लिखा है प्राकृतिक उत्पाद को विनिमय के माध्यम से उपयोगी के माध्यम से उपयोगी वस्तुओं में बदलना किस क्षेत्र में आता है? तो ये होता है द्वितीय क्षेत्र, यानी क्वेश्चन नंबर 34 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, द्वितीय क्षेत्र। क्वेश्चन नंबर 35 में लिखा है जीडीपी का मतलब क्या होता है? तो इसका फुल फॉर्म होता है सकल घरेलू उत्पाद, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 35 का सही आंसर। ठीक है, चलिए तो क्वेश्चन नंबर हम लोग अब 36 को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 36 में देखिए क्या लिखा है, बोला है मृदा के निम्नलिखित में क्या कार्य है। मृदा नहीं, यहाँ पर आप कर सकते हैं मुद्रा, ये भी गलत है, क्या होगा यहाँ मुद्रा होगा। ठीक है, चलिए देखिए मुद्रा के निम्नलिखित में क्या कार्य है, तो इसका काम क्या है, विनिमय भुगतान का माध्यम है, मूल्य का मापक और बिलोस बिलोसत भुगतान का मानक, मतलब मिसप्रिंट बहुत सारा है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा उपयुक्त सही सभी, यानी ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर है। तो एक बार फिर से हम लोग समझते हैं, क्वेश्चन नंबर जो आपका 36 है इसमें ये मृदा ना होके मुद्रा लिखाएगा पहली बात, और इसका आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा उपयुक्त सभी। क्वेश्चन नंबर 37 में लिखा है आय और उपयोग का अंतर कहलाता है बजट, यानी क्वेश्चन नंबर 37 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए बजट। ठीक है, जो बचत होता है हम लोगों का। अब देखिए क्वेश्चन नंबर हम लोग 38 को देखते हैं। ठीक है, देखिए क्वेश्चन नंबर 38 में लिखा हुआ है कि विश्व व्यापार संगठन यानी डब्ल्यू टू टी ओ के मुख्य कार्य क्या है, यानी प्रमुख कार्य इसका क्या है। तो इसका प्रमुख कार्य क्या है, विश्व व्यापार को बढ़ावा देना, ये भी इसका कार्य है। विश्व व्यापार संबंधी नियमों को बनाना, ये भी इसका कार्य है। विदेशी निवेश के उदारीकरण का समर्थन, ये भी इसका कार्य है। इसका, इसका मतलब 38 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त सभी। ठीक है, क्वेश्चन नंबर देखिए 39, जिसमें लिखा हुआ संगठन जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर उत्पादों के मानक तय करता है उसे क्या कहते हैं, उसे कहते हैं आई एस ओ, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 39 का। देखिए क्वेश्चन नंबर 40 में लिखा है शब्द खरीदते समय, शब्द ने सामान खरीदते समय होगा, ये मिसप्रिंट है, खरीदते समय हमें कौन सा निशान देखना चाहिए, तो वो होता है इकमार का निशान। कोई भी आप खाने पीने का सामान देखेंगे तो वहाँ एक इकमार का सामान निशान होता है, उसको देखना जरूरी है। यानी क्वेश्चन नंबर 40 का सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। ठीक है, चलिए तो हम लोग का 40 क्वेश्चन कंप्लीट हो चुका है। देखिए इसमें 40 क्वेश्चन तो हो चुका है, लेकिन इस सेट में एक एक्स्ट्रा क्वेश्चन 41 भी दे दिया है, लेकिन आपको एग्जाम में टोटल 40 क्वेश्चन ही आएगा। ठीक है, तो यहाँ तक हम लोग का कंप्लीट हो गया। चलिए सेट 3 भी कंप्लीट है। अब हम लोग सोशल साइंस का जो ऑब्जेक्टिव है उसका सेट 4 और 5 यानी दो सेट और बचा है, उसको हम लोग सॉल्व कर लेंगे। उसके बाद और दूसरे सब्जेक्ट या इसी सब्जेक्ट का डिस्क्रिप्टिव वाला जो है यानी लॉन्ग क्वेश्चन आंसर है उसको हम लोग सॉल्व करेंगे, या कोई भी दूसरा सब्जेक्ट का हम लोग ऑब्जेक्टिव या लॉन्ग क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। ठीक है, चलिए तो अभी भी अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले चैनल को आप सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए। ठीक है, चलिए दोस्तों तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।